मुझे तुम नज़र से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे। न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे। मुझे तुम नज़र से।
हमें ये कहना चाहिए कि रेखा सुपरस्टार। आप खुद ऐसा महसूस करती हैं, आप कॉन्शियस हैं इस बात की कि आप एक सुपरस्टार हैं?
मैं इस बात से काफ़ी कॉन्शियस हूँ कि आप लोग ये समझते हैं कि मैं सुपरस्टार हूँ। मैं यही समझती हूँ कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ।
लेकिन सुपरस्टार बनने के लिए आपकी मंजिल, आपका रास्ता मंजिल तक पहुँचने के लिए बहुत आसान था या मुश्किल था?
काफ़ी साल तक मुझे तो, क्योंकि मेरे इन my case मैं बहुत छोटी थी जब मैं आई थी, तो मेरे साथ तो ऐसे ही हुआ कि ओवरनाइट मैं स्टार बन गई थी, तो it was quite easy for me.
लेकिन आपके
बाद में काफ़ी सालों के बाद, दस सालों के बाद मुझे लगा कि इट्स नॉट जस्ट स्टार बनना ही सिर्फ वो नहीं है, आर्टिस्ट भी बनना चाहिए।
लेकिन आपके पिता भी साउथ इंडिया के बहुत जाने माने एक्टर थे, आपकी माता भी एक्ट्रेस थी।
जी जी। जी।
आपको उन्होंने कोई ट्रेनिंग दी, कोई एनकरेज किया एक्टिंग के लिए?
मेरी मेरी मम्मी ने काफ़ी, बल्कि उन्होंने, मैं नहीं चाहती थी कि मैं कभी एक्ट्रेस बनूं। आप किसी भी एक्टर को पूछेंगे, आमतौर पे वो लोग यही कहते हैं कि मैं, मेरा बचपन से ही शौक़ था फिल्म एक्टर बनने का, और इन my case ऐसा नहीं है। मैं कभी नहीं चाहती थी कि मैं एक्ट्रेस बनूं, मुझे तो मार मार के बनाएगा।
तो आपने शुरू में क्या कोई साउथ इंडियन फ़िल्मों में एक्टिंग की?
जी हाँ, मैं चाइल्ड आर्टिस्ट थी, तीन साल की उम्र से मैं काम कर रही हूँ।
फिर बम्बई कब आई?
बम्बई जब मैं तेरह साल की थी।
फिर कैसे फ़िल्मों में कैसे ब्रेक किया आपने?
एक साहब थे कुलजीत पाल और शत्रुजीत पाल, दोनों भाई थे, तो वो नई हीरोइन ढूँढने के लिए वो लोग मद्रास आए, तो किसी ने कहा कि एक साउथ इंडियन लड़की है, थोड़ी बहुत हिंदी बोल लेती है, but I didn't know to speak Hindi at all, बिल्कुल नहीं पता। उन्होंने कहा कि चलो देख लेते हैं। So they came to my mother और देख लिया, तो मुझसे पूछने लगे कि आपको हिंदी आती है? तो मैंने कहा नो। आपको हिंदी फिल्मों में काम करना है? तो मैंने कहा नो। ठीक है, आपको कल आकर के साइन कर लेते हैं हम। मैं यही समझती हूँ कि you know it's destiny, it was destiny that I had to come. मुझे हिंदी फिल्मों में काम करना ही था, तो आ गई मैं।
लेकिन आप क्या समझते हैं कुछ आपके माता पिता का उन पे असर था कि वो बहुत बड़े एक्टर एक्ट्रेसेस हैं?
पिता तो नहीं, you know mother yes, बहुत वो चाहती थी कि मैं फिल्मों में काम करूं,
फिर पहली फ़िल्म के बाद आपका शौक़ और बढ़ा?
बिल्कुल भी नहीं। मैं ये कह रही हूँ ना, कम से कम छः सात साल तक तो I didn't like what I was doing.
बिल्कुल नहीं।
यही था कि बस ज़बरदस्ती खींच करके शूटिंग में, शूटिंग जाती थी, डबल शिफ्ट्स करती थी, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा।
फिर आपका रवैया कब बदला, कब आपने सोचा कि नहीं अब सीरियसली काम करना चाहिए?
कुछ सेवेंटी जी सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव में। हालांकि my first film Sawan Bhadon was a big hit और सब लोग ये कह यही कह रहे थे कि she is very good और she is overnight star and everything, but मुझे तो हाँ ये था कि बस मेरे classmates who were still in school वो लोग देखेंगे and I will be very proud of myself, that's it. I didn't know कि मैं क्या कर रही थी, बहुत छोटी थी।
आपने कहा आपको हिंदी नहीं आती थी, आपने कहा नो, लेकिन आपने सीखी फिर हिंदी?
जी, अभी भी मैं ठीक से नहीं बोल सकती, बिल्कुल नहीं सीखी, अपने आप आ गई, मतलब थोड़ी बहुत जितनी बहुत मैं बोलती हूँ।
अपने आप आ गई। अच्छा, सावन भादों के बाद से अब तक कुछ याद है आप कितनी फ़िल्मों में हीरोइन आ चुकी हैं?
जी हाँ, चार सौ फ़िल्मों में।
चार?
सौ।
चार सौ फ़िल्मों में?
जी जी। <laughs> That's surprising, yes, it's four, four hundred.
अच्छा, और अभी मतलब ये
Not since Sawan Bhadon, बचपन से अब तक।
ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ, अभी जारी है।
जी जी हाँ, अभी तो शुरू हुआ है।
आपके जो श्रोता हैं, जो दर्शक हैं, वो आपके डांस को भी बहुत पसंद करते हैं। आपने डांस कहाँ से सीखा?
आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन मैंने कभी डांस सीखा ही नहीं, कभी नहीं सीखा। मेरे हमारे यहाँ हमारे फैमिली में यही है कि बचपन से सभी डांस करते हैं, my mother, my sisters. और प्रोफेशनली अगर आप देखा जाए तो हाँ, ज़बरदस्ती हम लोगों को डांसिंग स्कूल मम्मी ने भेजा था ज़रूर, बट मैंने कभी ठीक से ध्यान से सीखा नहीं।
तो जब
अब मुझे लगता है कि आई विश मैं प्रोफेशनल ट्रेनिंग लेती तो।
लेकिन फ़िल्मों में तो हमने आपके बहुत अच्छे अच्छे डांस देखे हैं।
जी, बट मेरे ख्याल से इट्स नॉट डांस, मुझे ये लगता है कि इट्स योर फीलिंग, अंदर से जो आप फील करते हैं उसको आप if you feel it with your soul you know, तो वो you know अंग अंग में आ जाता है। It's your grace what you have, and I think हमारे फैमिली में सभी ग्रेसफुल हैं।
चार सौ फ़िल्मों में आप काम कर चुकी हैं।
जी।
आप को कुछ अपनी पसंदीदा फ़िल्में याद हैं जो आपको पसंद आई हों?
छः सात साल तक तो मुझे अपनी कोई भी फ़िल्म पसंद नहीं आई थी, लेकिन सेवेंटी फाइव के बाद घर मेरी एक फ़िल्म बनी थी, जिस फ़िल्म में मुझे पहली बार मुझे लगा कि मुझे एक्टिंग में इंटरेस्ट लेना चाहिए। एंड uh, मैंने जब वो फ़िल्म देखी तो कुछ सीन्स, पूरी फ़िल्म तो आज तक I didn't like any of my films, पर एक एक सीन, वो जो रेप सीन की, आपने देखी वो फ़िल्म घर, तो दैट रेप सीन मैंने जो किया, मुझे लगा कि हाँ दिस इज़ काफ़ी रियलिस्टिक, और उस फिल्म से मुझे लगा कि थोड़ा थोड़ा interest, I must take interest in acting.
जी हाँ। Umrao Jaan में आपका रोल बहुत सराहा गया, सबने सराहा, जो बिल्कुल ख़ास लखनऊ का एक रोल था।
जी।
आपने वो सब तहज़ीब, उसकी झलक कैसे दी? किसी से ख़ास कोई ट्रेनिंग ली, कोई कोचिंग ली?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। I know it's very difficult to believe but मैंने कभी, मुझे एक शब्द उर्दू का I can't speak I I never learned the language मैंने कभी सीखा नहीं। एंड अभी भी की का में काफ़ी you know it's I know it's I should be saying this but I want you to know it's true and Umrao Jaan में तो मुझे कुछ ऐसी ख़ास बात लगी नहीं कि you know national award वाली बात कम से कम I think I didn't deserve it but उसमें एक अच्छी बात क्या थी कि मैंने, जैसे कि मैं किसी और से भी कह रही थी कल, कि उस फ़िल्म का एक कुछ माहौल ही कुछ बन गई you know it was just had to happen और उस वक्त कुछ ऐसी फ़ेज़ में मैं गुस, उस ऐसी मरहलों से मैं गुज़र रही थी कि वो बात शक्ल पे आ गई। बाकी अगर आप कहें कि कुछ फैंटास्टिक परफॉर्मेंस की बात अगर आप करें तो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगा कि कुछ ख़ास परफॉर्मेंस।
खैर ये तो आपका ख़्याल है, लेकिन
मैं सच ही कह रही हूँ, फेस किसी ने मुझसे कहा कि you know your your performance was very restrained कि आप इतनी एक रिस्ट्रेन्ड परफॉर्मेंस दी आपने। असल में बात यूँ थी कि my face is so blank that you can not see what I feel inside my heart.
देखिए उमराव जान की बात हो रही है इसलिए मैं कह सकता हूँ आपकी ज़र्रा नवाजी है, वरना वो तो आप अपने दर्शकों से पूछिए कि आपने कैसा रोल किया था।
आपको ऐसे यही तो मैं कह रही हूँ, लोगों को ये लगता है कि बड़ी एक रिस्ट्रेन्ड परफॉर्मेंस हुई है, बट मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगता है।
अच्छा, अब बारह सालों में तकरीबन आपने चार सोलह साल सोलह सालों में आपने चार सौ फ़िल्मों में काम किया।
जी। सोलह साल। जी। जी नहीं, तीन साल की उम्र से मैं पूरी जी जी कुल मिला के।
तीन साल की उम्र से कुल मिला के आपने को, को कुल मिला के चार सौ फ़िल्मों में काम किया और अभी शायद चार सौ फ़िल्मों में हम आपको और भी देखेंगे।
जी। इंशाअल्लाह ज़रूर।
लेकिन आपने अभी गॉसिप की बात की थी, ख़ास तौर से हमारे जो फ़िल्मी रसाले निकलते हैं उनमें जो गॉसिप आता है, और सुपरस्टार होने के नाते आपके गॉसिप हमें ज़्यादा पढ़ने को मिलते हैं।
जी।
अब हम ये नहीं कह सकते वो उनमें क्या सच्चाई है क्या झूठ है, लेकिन आप जब ख़ुद पढ़ती हैं वो अब गॉसिप्स अपने बारे में तो आपको कैसा लगता है?
शुरू शुरू में तो समझ में ही नहीं आया। लोग बोलते थे कि she is very frank person और इसको कहते हैं ना हिंदी में पटाखी, she was that's what.
जी।
लेकिन मुझे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा। पर बाद में जब that was शुरू शुरू में मतलब सिक्सटी नाइन में मैं बम्बई आई, तब सिक्सटी नाइन से सेवेंटी फोर तक तो मुझे कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन सेवेंटी फोर के बाद कुछ ज़्यादा ही उन लोगों ने दे टुक एडवांटेज और मैं जो कहूँ उसका कुछ उल्टा ही पट्टी बना के कुछ अपना मिर्च मसाला मिला करके वो लोग विद रिज़ल्ट कुछ ज़्यादा ही फ्रैंक एक पिक्चर उन्होंने पेंट किया जो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। तो सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स के बाद मैंने ये सोचा कि इन लोगों से बात ही नहीं करना चाहिए, फजूल है, बिकॉज़ जो हम कहें वो तो लिखते ही नहीं है।
तो मैं बिल्कुल बात करना मैंने बंद कर दिया, स्पेशली गॉसिप फिल्म मैगज़ीन से। उससे पहले क्या है, जैसे मैं हूँ चुलबुली, जैसे मैं थी, अब कुछ ज़्यादा, अब तो मैं नींद में हूँ इसलिए थोड़ी कम।
जी, मतलब ये सिर्फ आज की बात है।
<laughs> जी हाँ, सिर्फ आज की बात है। I am really totally, मैं, मुझे पता नहीं कि मैं क्या बात कर रही हूँ, इसमें आँख ऐसी बंद हो रही है।
नहीं, आप बहुत अच्छी बात कर रही हैं।
जी अच्छा, चलो ठीक है।
तो इन गॉसिप्स का कोई ख़ास असर नहीं होता?
तो नहीं, जैसे मैं आपसे कह रही थी कि आ, पहले तो मैं बात करती थी, I was friendly with everybody, मुझे तो फ़र्क ही नहीं पड़ता था कि आप गॉसिप मैगज़ीन से आए हैं या जर्नलिस्ट है, मुझे तो आप एक इंसान हैं। So as a person to person मैं बात करती थी और मैं बहुत खुली बात करती थी। I used to talk very nicely and I used to give them good answers. तो उसमें जो है they used to always mix कुछ ना कुछ लगा करके, तो एक हद तक तो मुझे तो लगता था चलो ठीक है, you know, I used to take it with a good pinch of salt, but after some time it got so much. एक फिल्म मैगजीन ने तो इतना ज़्यादा किया कि they started adding four letter words. और बम्बई का एक, बम्बई की लैंग्वेज में एक है वर्ड जिसका नाम है, जिसको कहते हैं बिंदास, पता नहीं आपने सुना है कि नहीं। बिंदास मतलब बिल्कुल बिंदास, लापरवाही से, and she doesn't care. Bohemian is a very decent word, but she doesn't care for anything, care है, केयर हूँ। मैं बिल्कुल ऐसी नहीं हूँ, हालांकि मैं बहुत ट्रेडिशनल, बहुत ओल्ड फैशन्ड और बहुत गॉड फियरिंग हूँ। जो ऐसा लगा ही नहीं, मैं मैगज़ीन पढ़ करके मैंने कहा कि ये किसकी बात कर रहे हैं भाई, ये तो मैं हूँ ही नहीं, पता नहीं किसकी बात कर रहे हूँ। मुझे बहुत गुस्सा आया, उससे ज़्यादा I felt very hurt. और जब मुझे बहुत बुरा लगता है, बुरी लगती कोई बात, तो मैं चुप हो जाती हूँ। So that's exactly what I did, चुप हो गई।
वापस आपकी फ़िल्मों की तरफ, हर प्रोड्यूसर डायरेक्टर ये चाहता है कि रेखा फ़िल्म की हीरोइन हो। आप इतनी ज़्यादा फ़िल्मों में काम करती हैं, आपको वक्त कहाँ से मिलता है कि आप स्क्रिप्ट देखें और फिर ये तय करें कि आपने काम करना है या नहीं करना?
मुझे कुछ आदत सी हो गई है शुरू से। जैसे पहले तो मैं स्क्रिप्ट पढ़ती नहीं थी, जो भी है मम्मी या somebody used to approve of it, but जब से मैं स्क्रिप्ट पढ़ने लगी हूँ, मैं हर चीज़ बहुत जल्दी डिसाइड कर लेती हूँ। I have got a very computerised mind. तो एक बार पढ़ लिया और इतनी फिल्मों में काम करती हूँ, हिंदुस्तानी फिल्में मोर और लेस उनकी जो फ्रेमवर्क है सेम होती है। तो ए, अ, अभी तो ऐसा हो गया कि डायलॉग पढ़ते ही ऐसा लगता है कि हाँ, इस लाइन के बाद दूसरे लाइन में क्या बोलने वाले हैं, हमको तो पता ही है। So it comes very naturally and very mechanically, I am sorry to say.
तो अब तो आपको इस बात का एहसास है कि आप सुपरस्टार हैं फ़िल्मों की और लाखों करोड़ों बल्कि आपके फैंस भी हैं, न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि दुनिया भर में।
आप बार बार कहे जा रहे हैं कि सुपरस्टार। जी।
लेकिन आप फ्यूचर का, भविष्य का कभी सोचती हैं कि आप शायद इतने सालों में हीरोइन ना रहें, फिर भी आप एक्टिंग जारी रखेंगी?
हीरोइन जब से मैंने होश संभाला कि acting what acting is all about मैंने कभी सोचा नहीं कि मैं हीरोइन का काम करूँगी या वैम्प का काम करूँगी। मैंने एक फ़िल्म में काम किया जिसका नाम है दो अनजाने, आपने देखी फ़िल्म?
जी नहीं, मैंने नहीं देखी।
उसमें I was playing more or less a vamp's role काफ़ी नेगेटिव कैरेक्टर थी। तो it's not a heroine which really matters it's my role अगर रोल अच्छी है तो मैं कोई भी रोल बट ये ऐसा होता गया है कि अभी तक मैं हीरोइन कर, का काम कर रही हूँ लेकिन फ्यूचर में even if I am not doing a heroine's role it's okay कोई ज़रूरी नहीं है।
अब ज़्यादा नहीं सोचते।
फ्यूचर के बारे में भी सोचती नहीं हूँ मैं आज के बारे में सोचती हूँ। फ्यूचर में कुछ कोई कह सकता है कि क्या होगा? कल का पता नहीं है।
हिंदुस्तान में आजकल दो तरह की फ़िल्में बन रही हैं, एक जिसे कहते हैं आर्ट फिल्म्स और एक माफ़ कीजिएगा चालू फ़िल्म।
जी।
आप आर्ट फ़िल्मों में भी काम कर चुकी हैं या
बहुत सारे। जी।
कुछ याद है आपको कौन सी थी वो?
बहुत सारे हैं। विजेता कलयुग अभी हाल ही में मैंने एक फ़िल्म में काम किया मुसाफिर नसीरुद्दीन शाह के साथ। आर्ट फ़िल्म किसको कहते हैं आप? मुझे तो लगता ही नहीं है art film. Art film is a low budget film. For me film is a film whether it's an art film or
मेरे ख़्याल में आर्ट फ़िल्म आम तौर से लोग ये समझते हैं जिनमें एस्केपिज़्म ना हो, ज़्यादा रियलिटी, गाने कम।
realistic. Silsila was an art film then because it was very realistic.
आपके कोई फेवरेट डायरेक्टर या प्रोड्यूसर हैं या ये सही नहीं पूछना सवाल?
जी नहीं <laughs> बिल्कुल सही है आप पूछते जाइए। फेवरेट तो आई मैं एडमायर करती हूँ काफ़ी डायरेक्टर्स को। राज कपूर को मैं बहुत एडमायर करती हूँ। I think is one of our best directors. मैं ख़ास तौर से इसलिए राज जी का नाम ले रही हूँ बिकॉज़ औरतों के लिए फ़िल्म हीरोइंस के लिए he is the best director. He is very good. I would love to work with
जब आप किसी फ़िल्म में काम करने के लिए तैयार होती हैं तो आप ये भी पूछ
अच्छा आपने नोटिस किया सॉरी टू इंटरप्ट कि आप हिंदी में सवाल पूछे जा रहे हैं और मैं बार बार इंग्लिश में जवाब दे रही हूँ।
कोई नहीं, कोई हर्ज नहीं। मेरे ख़्याल में ये तो अब हमारी एक तरह से दूसरी ज़बान मिली-जुली बन ही चुकी है।
ना अच्छी बात नहीं है।
हुँ।
हिंदी अगर बोले तो सिर्फ़ हिंदी शुद्ध हिंदी बोलनी चाहिए। बट मेरे in my case it's माफ़ I told you मैं ज़्यादा हिंदी नहीं बोल सकती।
अच्छा। In my case it is माफ़, in your case it is माफ़। अच्छा, मैं ये पूछ रहा था कि आप जब तैयार होती हैं किसी फ़िल्म में काम करने के लिए, तो आप ये भी पूछती हैं कि हीरो कौन है?
जी। हाँ हाँ।
और कभी ऐसा हुआ कि उन्होंने कहा ये हीरो आपने कहा मैं नहीं करूँगी?
मैं नहीं करूँगी।
मैं पार्ट नहीं करूँगी क्योंकि हीरो ये है, हीरो बदलें।
जी नहीं ऐसा तो कभी नहीं हुआ है। ऐसा तो कभी नहीं हुआ। हाँ ये ज़रूर कहा है कि इस रोल के लिए ये ये पर्टिकुलर आर्टिस्ट सूट नहीं करते हैं ये ज़रूर कहा है। सजेशन ज़रूर दी है लेकिन मैंने ये कभी नहीं कहा कि अच्छा अगर ये हीरो है तो भैया हम नहीं काम करेंगे। क्योंकि मेरे स, मे, मेरा किसी ऐसे हीरो या किसी आर्टिस्ट के साथ ऐसी रैपो बैड रैपो है नहीं। सबके साथ मेरा अच्छा रैपो है।
कोई ख़ास हीरो जिससे आपका बहुत अच्छा
बहुत अच्छा मेरा तो सबसे अच्छा तो मेरा रणधीर कपूर के साथ था। अनफॉर्चुनेटली अब मेरी कोई फ़िल्म नहीं है उनके साथ।
अमिताभ के साथ आपने बहुत सी फ़िल्मों में काम किया।
जी।
अच्छा, ये तो फ़िल्मों की बात हुई। अब ये बताइए, आपने एक कोई टेप बनाया है, कोई ऑडियो टेप, वो क्या है?
जी।
ज़रा उसके बारे में ख़ुद बताइए।
पचास करोड़ बार बता चुकी हूँ। यहाँ किसी को नहीं मालूम।
मुझे नहीं मालूम, इसलिए मुझे ज़रूर बताइए।
अच्छा जी। मैंने कुछ तीन साल पहले एक्सरसाइज योगा करना शुरू किया। उससे पहले मैं कभी योगा करती नहीं थी, किसी किस्म का एक्सरसाइज नहीं करती थी। आ, फिर मैंने सोचा कि I like what I did, काफ़ी मुझे फ़र्क पड़ा योगा करने से। उस वक्त मैं कम फ़िल्मों में काम कर रही थी और मैं सोच रही थी कि मैं फ़िल्मों में काम करूँ कि नहीं करूँ। मेरे पास बहुत वक्त, मतलब free time I had. And then Rama Bans, Mrs I S Johar, आप सुन चुके हैं उनका नाम।
जी हाँ, मैंने सुना इसके।
हाँ, she is very good at yoga. तो उनसे मेरी मुलाकात हुई उन दिनों में। उन्होंने कहा कि why don't you come to the classes, Sea Rock में वो सिखा रही थी होटल में, तो मेरे घर के काफ़ी करीब है वो। तो मैंने कहा ठीक है, जाके ऐसे देख लेते हैं, कर लेते हैं। तो एक हफ्ते में मुझे इतना फ़र्क पड़ा, बहुत मुझे अच्छा लगा। तो कहने लगे कि अगर आपको इतना अच्छा लग रहा है तो why don't you come out, you being a film star, and why don't you come out with the tape. तो वो टेप काफ़ी पॉपुलर भी होगा और and you you know because you are doing it, कोई नहीं तो आपके फैंस ज़रूर ख़रीदेंगे। तो मैंने कहा ठीक है, it's a good idea. तो it's an audio tape, it's not a video tape. तो मैंने किया, by God's grace it's a very big hit.
अब आप ये नहीं समझती कि एक वीडियो टेप भी अच्छा रहेगा?
जी हाँ, लेकिन योगा के साथ ऐसा है कि it's not a mobile, it's not a very full of life thing, it's very static. आप एक आसन में चले जाते हैं और फिर उसमें एक मिनट, इट्स अ वेरी काफ़ी स्लो बोरिंग मामला है, you know. It's not as boring to listen to it and do it, it's very because it's got beautiful Indian music है बैकग्राउंड में, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन वीडियो वाली कोई बात नहीं कि देखो और uh, मैं वीडियो के बारे में सोच रही हूँ, योगा का नहीं, something else. It will be unique, I will be doing it.
अच्छा, तो आप खुद रेगुलरली योगा करती हैं?
जी हाँ, जी हाँ।
तो ये कहना सही होगा कि आपकी खूबसूरती और इतने स्लिम रहने का राज योगा है?
स्लिम तो मैं अभी कहीं से नहीं हूँ, थोड़ी बहुत मैं मोटी हो गई हूँ क्योंकि अभी अभी हम लोगों ने अमेरिका का ट्रिप किया है, लेकिन हाँ, उससे काफ़ी फ़र्क पड़ा मुझे।
अच्छा, और इसके अलावा, फ़िल्मी दुनिया के अलावा और योगा के अलावा आपके और क्या शौक़ है? वक्त मिलता है आपको पहले तो ये कुछ और करने के लिए?
जी हाँ, बहुत सारे शौक़ हैं मुझे।
कुछ बताइए हमें।
मुझे पेंटिंग का बहुत शौक़ है और गार्डनिंग का शौक़ है। बहुत सारा लंबा लिस्ट है, आप सुनना चाहेंगे सब कुछ?
हाँ हाँ, प्लीज़।
<laughs> अच्छा, गार्डनिंग का शौक़ है, इंटीरियर डेकोरेशन का शौक़ है और कपड़ों का शौक़ है, मतलब डिज़ाइन करने का शौक़ है, मेकअप का तो शौक़ है ही, ये तो सब जानते हैं। And I like looking at pretty faces और हेयर स्टाइल्स का शौक़ है।
एवरीथिंग ब्यूटीफुल जो भी खूबसूरत चीज़ है, जैसे flower arrangement anything you just name it वो सब कुछ करना चाहती हूँ मैं। ऑफ़ कोर्स सबसे ज़्यादा मैं फ़िल्म बनाना चाहती हूँ।
आप बनाना चाहती हैं फ़िल्म?
जी हाँ।
एक सवाल मैं आपके फैंस, आपके दर्शकों की तरफ से पूछने की जुर्रत कर रहा हूँ।
जी।
बहुत से लोग ये कहते हैं कि अब रेखा को भी चाहिए अपनी अपनी राय देने का सबको हक है, अब वो सेटल हो जाएं, शादी करें, आपका उस तरफ अभी कोई विचार नहीं।
जी। बहुत से लोग बहुत सी राय देते हैं, लेकिन हम जो चाहते हैं वो हम करेंगे। राय सुनते हैं, लेकिन अल्टीमेटली तो हम वही करते हैं जो हम चाहते हैं। और इस वक्त हम शादी करना नहीं चाहते। नहीं, आप पहले वो सवाल कर रहे थे ना, उस I didn't complete that आपने कहा कि इसके बाद आप किस किस्म के रोल करना चाहेंगे या फ़िल्मों में काम करना चाहेंगे, नहीं चाहेंगे।
जी। जी।
अ, मैं जैसे मैंने आपसे कहा कि कोई ज़रूरी नहीं कि मैं हीरोइन का काम करूँगी, लेकिन अभी अभी मैं समझ अभी मैं समझी हूँ कि what acting is all about और मुझे बहुत अच्छा लगता है। और acting is the real thing in my life now, that's the only true thing in my life. और मैं बहुत एंजॉय कर रही हूँ इस वक्त। मैं एक दो साल तो मैं आंख बंद करके एक्टिंग करूँगी। आंख बंद करके मतलब ये नहीं कि लापरवाही से, मतलब बिल्कुल ज़रूरी करूँगी। उसके बाद मैं चाहती हूँ कि मैं फ़िल्मों में काम करूँ और उसके साथ साथ डायरेक्शन करूँ, उसके साथ साथ म्यूज़िक डायरेक्शन करूँ, उसके साथ साथ डांस डायरेक्शन करूँ, हर चीज़ करूँ।
अच्छा, एक आपसे मैं और दरख्वास्त करनी चाहता हूँ। आप अभी हाल ही में एक लंबा चौड़ा अमेरिका से टूर करके आई हैं कॉन्सर्ट्स का, जिसमें आपने कुछ डांस भी दिखाए, कुछ गाने भी गाए।
हाँ जी।
ज़ाहिर है आप अभी एयरपोर्ट से आई, मैं डांस के लिए तो नहीं कहूँगा आपको यहाँ, लेकिन एक दरख्वास्त है हमको।
जी। हम लोग यहाँ भी शो शो ही तो करने आए हैं।
एक हाँ, यहाँ भी आपके शो हो रहे हैं, हमें कुछ थोड़ा सा ज़रा गुन गुनगुना के सुना दीजिए।
जी।
हम्म।
<laughs> कौन सा गाना गाऊँ?
जो आपको पसंद हो।
ghazal पसंद करते हैं आप?
हाँ, ghazal सुनाइए।
मेहदी हसन साहब आपको पसंद?
जी हाँ।
चलो ठीक है, मैं और I am not very sure मैं सुर में गाऊंगी।
आप आप बिल्कुल सुर में होंगे।
अच्छा जी। हम्म, मुझे तुम नज़र से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, न जाने मुझे क्यों यकीन हो चला है, मेरे प्यार को तुम मिटा ना सकोगे, मुझे तुम नज़र से। <laughs> Oh my God, thank you.
बहुत खूब रेखा जी, बहुत अच्छा आपने गाया।
नहीं नहीं नहीं, इससे अच्छा मैं गाती हूँ, लेकिन इस वक्त तो मैं
बहुत बहुत शुक्रिया आपका स्टूडियो में आने के लिए। और बस आपसे यही दरख्वास्त है, आप योगा करें, जंतर करें, मंतर करें, कुछ करें, लेकिन इसी तरह बरसों तक हम सबका दिल लुभाते रहें।
जी।
बहुत बहुत।